असलाव अलेकूम माई आल वीवर्स और ये गुट मॉर्निंग सुबह का टाइम है और मैं जाग चुकी हूँ मौसम कुछ गरम है आज का और बस गर्में भी आने वाली है और रोजे तो काफी ही असान है माशाल्ला से और दूसरी बात ये है कि आज का टॉपिक में कुछ इस तरह रहे हैं कि आप लोगों कुछ बता सकूँ अगर आपकी आप बालों के हवाले से मैं बताना चाहती हम कि अगर आपके बाल खुश्के कुजली हो रहे हैं या कुछ हो इस तरह के कुछ सिचुईशन हो रहा है आपके साथ या बाल रूखे से हो गए हैं तो आपको चाहिए कि आप जेतून का तेल भी लगा सकते हैं साथ में जेतून के तेल में लेमन मिक्स कर ले और फिर लगाए तो आके खुश्की और रूखपन बालों का ठीक हो जाएगा और फ्रीजी फ्रीजी बाल नहीं होएंगे नर्मा मुलाइम बाल होंगे ये तो आज का टोपिक था जो मैं बता रही बता चुकी हूँ सोरे और ये देखें बाहर धूपे काफी तेस धूपे आज मुसम गरम है ऐसे गरम नहीं है कंबल में भी हम सोरे लेकिन धूप के लिहाज से बाहर थोड़ा गरम मैसू सोरे अच्छह तभी बस इबादत का वक्थ था इबादत कर ऐखी ऊँ जतना करना था जितना मेरी मुह में इनर्जी थी मँधर कर जुकी हूँ बस यह नउर्मल सी रूटीन है जो मैं आप लोग इसे साथ शेयर करना चारह हूँ आप लोग बताई कि आप रमजान में क्या करते हैं आप लोगों क्या रूटीन है और किस तरह से आप रमजान को गुजारते हैं क्या और रमजान में आप walk करते हैं या नहीं ये सारी बाते इस comment में भी आप हमें बताईए viewers को भी बताईए ताकि पता चल सके के हर एक क्या कहानी है और रमजान में अक्सर इस तरह होता है के कोई walk नहीं करजपाता है नमाज पढ़ने के बाद सोई जाता है तो हर पंदे की अपनी च्वाइस होती है और यहां तो बस अब मैं नीचे जाऊंगी देखूंगी कि नीचे क्या हो रहा है और आज मैंने कुछ डिशिश वगिर आप लोगे के साथ इसलिए शेयर नहीं की कि मैंने सोचा कुछ टोपिक पर बात किया जाए रफजान की चीजे मैंने आप लोगे से शेयर इसलिए नहीं की इस दफ़ा इस ब्लोग में कि मैं आप लोगे कुछ लुकसे वगिर बदा सकू और हाँ जब आप अगर कुछ टेबलेट लेना चाहते हैं तो विटमन ए का टेबलेट ले सकते हैं लेकिन इससे पहले आप ऐसे करके आप डोक्टर से झाल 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 झाल